मुख्यमंत्री nitish kumar विपक्ष की तरफ से पीएम फेस नहीं होंगे। 2025 में bihar की राजनीति से वो खुद को अलग कर लेंगे, ऐसा हम नहीं कह रहे, ऐसा उन्होंने खुद कहा था। आने वाले 2025 के bihar विधानसभा चुनाव का नेतृत्व bihar के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव करेंगे। वहीं अब आपको बता दें कि 2024 में मुख्यमंत्री nitish kumar फूलपुर से चुनाव ल/ड़ेंगे या नालंदा से, इस बात को लेकर कई कयास लगाए जा रहे हैं। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. 2024 की Laoksabha चुनाव को लेकर तैयारियों में पक्ष और विपक्ष दोनों जुट गई है। जहां एक तरफ इंडिया की गठबंधन की गई, इस गठबंधन का नेतृत्व, नेतृत्व मुख्यमंत्री nitish kumar ने उठाया। एक तरफ जहां bihar की राजनीति से ये खबर निकलकर सामने आ रही थी, सूत्रों के हवाले से जो बात निकल रही थी उसमें लगातार ये बातें आ रही थी कि पीएम फेस के लिए उम्मीदवार के तौर पर bihar के मुखिया nitish kumar रहेंगे। नहीं कन्वीनर बनाया गया, ना ही उनके अब पीएम फेस को लेकर कोई कुछ कह रहा है। वहीं आपको बता दें कि 2025 के bihar विधानसभा चुनाव को लेकर मुख्यमंत्री nitish kumar ने ये पहले ही कह चुके हैं कि इसका नेतृत्व bihar के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव करेंगे। CM Nitish kumar अपने राजनीतिक भविष्य के बारे में जरूर सोचते होंगे या नहीं, नया प्लान उनके दिमाग में यकीनन होगा, लेकिन सियासी हलके में रह रहकर उनके Laoksabha चुनाव लड़ने की सूचनाएं अक्सर आते रहती हैं। खासकर जो नीतीश ने एनडीए के साथ छोड़कर महागठबंधन का हाथ पकड़ा है, तब से ये चर्चा बीच-बीच में उठती है। कभी उत्तर प्रदेश के फूलपुर से उनके उम्मीदवार बनने की चर्चा होती है तो कभी नालंदा से उनके लिए जदयू सांसद अपनी सीट छोड़ने की पेशकश करते हैं। जदयू के नेता और bihar सरकार के मंत्री श्रवण कुमार की माने तो bihar और यूपी के सीमाएं इलाके के कई ऐसी सीटें हैं जहां nitish kumar को उम्मीदवार बनाने का अनुरोध आता रहा है। जेपी आंदोलन में अहम भूमिका निभाने वाले nitish kumar को पहली बार सत्तर में नालंदा जिले के हरनौत सीट से चुनाव लड़ने का मौका मिला। जनता पार्टी के टिकट पर वे चुनाव मैदान में उतरे। हालांकि अपने जीवन का पहला चुनाव ही वो हार गए। उनको हराने वाले थे लोहिया के टिकट सहयोगी। इनको लेकर भी एक रोचक कहानी है। nitish kumar ने मंजू के साथ patna में कोर्ट मैरिज की थी। शादी के बाद जिस वीआईपी गाड़ी से वे पत्नी को लेकर रवाना हुए, उस गाड़ी की ड्राइविंग सीट पर भोला प्रसाद सिंह भी बैठे थे।
गाड़ी भी भोला सिंह की ही थी, तब नीतीश को पता नहीं था। शादी के चार साल बाद भोला सिंह और nitish kumar चुनावी मैदान में आमने सामने होंगे। nitish kumar को भोला सिंह ने हरा दिया। इस चुनाव के तकरीबन तीन साल बाद nitish kumar 1980 में दोबारा इसी सीट पर खड़े हुए। जनता पार्टी सेकुलर ने अपने उम्मीदवार पर उन्हें बनाया था। इस चुनाव में भी nitish kumar को हार मिली। वे निर्दलीय अरुण कुमार सिंह से हार गए। कहा जाता है कि अरुण कुमार सिंह को भोला प्रसाद सिंह का समर्थन हासिल था। हालाँकि पहला चुनाव नीतीश ने 1985 में हरनौत से ही जीता था। उन्नीस सौ नवासी से 2004 तक उन्होंने Laoksabha के छह चुनाव जीते। 2005 से वो bihar के सीएम हैं। वैसे nitish kumar के लिए सबसे मुफीद सीट नालंदा ही है। नालंदा nitish kumar का गृह जिला भी है और उनके राजनीतिक करियर का आरंभ भी नालंदा से ही हुआ था। साल 1974 में शुरू हुए छात्र आंदोलन की उपज लालू प्रसाद यादव, nitish kumar, सुशील कुमार मोदी, शिवानंद तिवारी जैसे bihar के कई नेता हैं। इसके बाद उनका संसदीय जीवन शुरू हुआ। पहली बार nitish kumar ने हरनौत विधानसभा सीट से विधायकी का चुनाव लड़ा, लेकिन वे असफल रहे। उसके बाद तत्कालीन बाढ़ Laoksabha सीट से वे सांसद चुने गए। लगातार चार बार Laoksabha का सदस्य रहे। अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में nitish kumar मंत्री भी रहे हैं। तरफ 2024 के Laoksabha चुनाव को लेकर एक तरफ कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री nitish kumar के लिए नालंदा के जदयू के जो विधायक हैं वो अपनी सीट छोड़ने के लिए तैयार हैं। वो अगर एक बार nitish kumar कह देंगे तो अपनी सीट को छोड़ देंगे। वहीं लगातार राजनीतिक गलियारों से ये भी खबर निकलकर सामने आ रही है कि मुख्यमंत्री nitish kumar इस बार नालंदा से नहीं बल्कि यूपी के फूलपुर से चुनाव लड़ सकते हैं। अब आने वाले दिनों में देखना होगा कि मुख्यमंत्री nitish kumar कहां से चुनाव ल/ड़ेंगे, लेकिन मुख्यमंत्री nitish kumar के चुनाव लड़ने को लेकर लगातार bihar की राजनीति से ऐसी ऐसी खबरें निकलकर सामने आ रही हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहें news4nation।